सब्सक्राइब्ट वह बहुत बहुत को आगिसाली सुखस्ता हूं अपने आपको आप लोगे पीच में आने का मौका बार बार मिलता रहत हैं और आप सब लोगों को प्यार आज शुरुबाद करता हूं जो मैंने सबसे पहले गाया था जिस गीत की वज़े से आज आज आप लोगों के बीच में खड़ा हूँ आप सब लोगों ने इस गीत को बहुत प्यार दिया मेरी पहली कैसेट का बी मिज़र कर दो कर दो कि यह रंगी लोपार मेरो यह दू को धाम अमारा भूरा उठाखन्द अपने आप में एक धाम है दिखे जिस पर दोड़ा हूँ हमाज खड़े है और यह आयोजन हो रहा है हमारे है कारी देखता गोर्जु बगवान के प्रांगे में हमारा पूरा उत्राखन्द ही मुआरा पूरा पहाड़ ही धाम है तो इपार जोरदार जैकार रपन्ये गोर्जु महराज की यह रंगी लोपा अधान मेरो ने दू को आम घर मेरो उतरा खंड गुपने तिरो नाम पाहाड छुती ग्यों जो लोग इस पहाड को छोड़के गये हैं वो बहुत सुनते हैं कि और जब भी हम लोग अर्द्वानी से नीचे इद्ली, मुंबई या बाग इंडिया से बहार प्रोगाम करते हैं तो सबसे पहनी फर्माइश वहाँ भी इसे गीत की रहती है क्योंकि वो अपने इस पहाड को अपने इस मार्डी को बहुत याद करते हैं उन्हे की दिल की बात है पाहाल छुती ग्यों परदे से जाना ले पाहाल छुती ग्यों पाहाल छुती ग्यों पाहाल छुती ग्यों परदे से जाना ले पाहाल छुती ग्यों भरी ग्यों मेरो मन भरी ग्यों कि जूता सो देने की तेरो ही ओ भरी ग्यो पर्दे से जाना दे वहार चुदी ग्यो कि जिस तरह आज हमारी जो नगरपाली का परशद है और पूरी टीम है आज एक मेला आप सब लोगों के लिए उन्होंने लगाया है पहले के जमाने में वैसे आज भी होता है कि थोड़ा सा हमारे जो भगवान है वो थोड़ा अकेले पड़ गए क्यूंकि पलाएं काफी ज्य मैं अपने बच्पन की बात बता रहा हूँ हमारे आसपास के सारे मंदिरों में साल में एक बार हर मंदिर में एक मेला होता था बड़े दूर दूर से लोग आते थे खरिदारी भी होती थी पगवान का डोला भी निकलता था और दूर अलग अलग गाउं से लोग आते थे र तो किस तरीके से अपने उस पहाड को पर्देश में बैठा हुआ क्योंकि पर्देश जाना कोई नहीं चाहता मजबूरी है रोजी, रोटी, पढ़ाई, लिखाई, नौकरी, अपने बच्चों का भोई से देखने के लिए पहाड छोड़ना पड़ता है क्योंकि संसादनों की कमी है तो कैसे याद करता है सुनिये दर्व यो सन भदा का तीका मैना म्यारा पहाडू में म्याना कैका जानी जात वाजू कैका जानी चाना पहाड छुटी ग्यों मेरी बात भीक लगी आपका मेरी बात में सच्चाई लगी आप लोग को जो मैंने बोगा अच्छा दोलाएं सिर्फ आपकी तालियों के साथ चितने भी लोग बैठें जरा इपाड़ दोनों हाथ उपर करेंगे धोलत नहीं बजेगी सिर्फ आपकी तालिया और मैं चाहूं पाहाड चुपी ग्यों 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 कर देश जानाने वहार की गरो कर दो